प्रेंद्स वेलकम बाक तो फ्रेंद्स अवी का वीडियो है पी ए मोदी को तालिबा ने भाव को कर कहा धन्यवाद बोला जान बचाने के लिए आपका शुक्रिया साहब अरे वाह देखते हैं तो वीडियो शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नई हो और आपने अभी तक सब्स्ट्राइब नहीं किया है तो जल्दी से पहले सब्स्ट्राइब के बात्नों प्लाइकन को क्लिक कर लो ता कि आपको हमाएं सारे न्यू वीडियो के नोडिफिकेशन मिल जाएं जैसम अपलोड करें अगर आपको वीडियो पसना था प इतना कुछ बेजा है उनको और एक नहीं उनने कहा कि 24 आर्स के नदर दो फ्लाइक बेजी हैं तो चलो शुब करते हैं वीडियो कर दो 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 किसी की मदद नहीं कर सकते हैं मगर जो आपके सामने है उसकी तो मदद कर सकते हैं लेकिन भारत एक ऐसा देश से जो हर वक्त मदद के लिए तयार खड़ रहता है प्यम मोदी की अगवाई में भारत ने श्री लंका बांगला देश अफगानिस्तान की न जाने कितनी दफा मदद के और अब भी करता आ रहा है जिसके बाद पीयम मोदी की खूप तारीफ भी होती रही है और मदद पाने वाले देश भारत के सामने नत्मस्तक होकर पीयम मोदी को शुक्रिया भी कहते रहे हैं अब एक बार फिर से ऐसा ही हुआ है क्योंकि भूकम्प की त्रास्दी जेल रहे तालिबान शासित अफगानिस्तान ने यहुचावल मिलने के बाद भारत को शुक्रिया कहा है दरसल दुनिया के किसी भी देश पर कोई भी मुसीबत आती है तो उसकी मदद के लिए भारत देश सबसे पहले आगया कर खड़ा होता है भारत हर कदम पर हर मुसीबत में दुनिया के तमाम देशों के साथ मजबूती से खड़ा रहता है और अब जब अफगानिस्तान भूकम्प के बाद तबाही जेल रहा है तो भारत इस देश के लिए मसीहा बनकर सामने खड़ा हो गया है और देश की प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी के एक आदेश पर सैकडो कुंतल रहत सामागरी अफगानिस्तान पहुच गई जिसके बाद भारती विदेश मंत्राले ने अपने बयान में बताया 22 जून 2022 को अफगानिस्तान में भूकम्प से हुई भारी तबाही के बाद दो दिनों में दो विमानों से 27 तन आपात काल रहत सहायता अफगानिस्तान भीजी गई है हमेशा की तरह भारत अफगानिस्तान के लोगों के साथ खड़ा है जिनके साथ हमारा सध्योपुरा नाता है अब जब भारत ने भूकम से हुई तबाही के बाद रहत भेजी तो तालिबान ने भी इस फैसले का स्वागत किया तालिबान के प्रवक्ता अबदुल कहर बालखी ने अपने बयान में कहा इसलामिक अमिराथ आफ अफगानिस्तान भारत की तरफ से काबुल के अपने अबेसी में डिप्लोमेट और टेक्निकल टीम को भेजे जाने अफगानिस्तान के लोगों के साथ अपने विष्टे जारी रखने और मानविय सहायता के पैसले का स्वागत करता है तो अब आप बकायदा समझ सकते हैं कि किस तरीके से भारत की सहायता मिलने के बाद तालिबान ने दिल से धन्यवाद किया है और 27 तन की सहायता मिलने के बाद वो बेहत खुश है वहीं आपको बता दें कि 21 जून को अफगानिस्तान में इतना भयावा भूकम पाया कि एक पल में अफगानिस्तान दहल गया 6.1 की तीबृता वाले इस भूकम ने 1000 से ज़्यादा लोग की जिंदगी ली ली जब की 1500 से ज़्यादा लोग घायल हो गए जिसके बाद तालिबान ने दुनिया से मदद की अपील की हालांकि कोई भी देश सामने आने की जहमत नहीं उठा पाया सब से पहले भारत ने ही मदद भेजी और भरोसा दिया कि हम साथ खड़े है वैसे भी भारत देश की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस दुनिया की मदद करने के लिए हमेशा आगे खड़े रहते हैं और कई बार करके दिखाया भी है और हर बार उनकी तारीफ भी होती है बता दें कि अफगानिस्तान में भूकम में हुई तबाही के बाद ही प्यम मोदी ने एलान कर दिया था कि भारत मुस्किल समय में अफगानिस्तान के लोग के साथ खड़ा है और जल्द से जल्द हर संभव मदद पहुचाने के लिए तया है प्यम के कहने का नतीजा ही था कि अफगानिस्तान को गेहुचावल कपड़े दवाई से लेकर तमाम राहस्सा मागली पहुच गई जिसे पाने के बाद तालिबान भावुखो उठा और भारत के साथ साथ प्रियम मोदी का उसने जोग कर सलाम किया और शुक्रिया आदा किया तो फ्रेंस इंडिया का तो जवाब नहीं है कि जहां हेल्पच एर सबसे पहले इंडिया जो है हेल्प के लिए आ जाता है अब इसमें भी देखो कह रहे है कि तालिबान ने पूरे वर्ल्ड से मांगी है और कोई भी नहीं आया है अब इस वीडियो से तो यही लग रहा है कि कोई नहीं आया सिर्फ इंडिया आया और जल्दी से इंडिया ने हल्प किये और दो एरक्राप्स भेजे हैं और जो पिछला वीडियो देखा था उसमें दिख रहा था कि sleeping bags लिखे वे थे वो भेजे थे अब इस वीडियो में पता कि अनी कमी हो रही है सारे world पीछे पड़े में कि जहां से भी गेहूं मिल सके वो किसी तरह से अरेंज करें इंडिया ने यहां पे अफगानिस्तान में गेहूं उस टाइम पर भी भेजा है that is मैं वह सोचके मतलब मैं तो बड़ी अमेस्ट हो रही हूं कि देखो उसके बाव किसी की help कर ले क्यों भेजेगा वो भी उस जगह पे जहां पे जो government बनी वी है किस के type की है वो हम सब को बता है अचा मज़दार तब होता कि अगर यह न उस वीडियो में उनका बोलते वे thank you करते वे का भी clipping लगा दे वो देखने का बहुत मने कि किस तरह से वो thank you बोलते है क सब्सक्राइब के बाद तो वही देखिए कि actually हमें जब वो अफगानिस्तान के जो ओफिशल है वो शक पश्तो में बोल रहे होंगे वो देखना था कि exactly वो क्या बोल रहे हैं और उसका word to what up translate करें क्योंकि starting में तो यह लिखा था कि रोड़ोगा थैंक्यू मोदी जी को जिसने वो बोला होगा पश्तो में most likely उसका conversion convert करेंगे उसका translate करेंगे तो क्या wording यह देखनी थी मगर चाए कोई मतलब थैंक करे ना करे point होता है कि आपने अच्छा काम कर दिया यह बिल्कुल वही concept है कि नेकी कर दरिया में डाल हमें फरक नहीं पड़ता वो क्या बोलते है ultimately आपने अच्छा gesture किया आपने help की लोगों को पता लगेगा कि इंडिया ने समान बेजा यह लोगों के लिए किया है government के लिए नहीं किया साधारन इंसान के लिए जिसका घर तूड़ गया अर्थ को एक आया उसको medicine चाहिए होगी wheat चाहिए होगी उस इंसान को एहसास होग कि help आई है और जब कि वो यह देख रहूंगे कि देखो तालिबान आ गया है तो भी इंडिया help कर रहा है वरना काफी countries उसे help नहीं करी बोली कि गलत रजीम है तुमने यह किया मगर कुछ कर भी ने जैसे Germany ने पहले बोला था हम तो तालिबान की तालिबान की help नहीं करेंग क्योंकि लोगों की help कौन करेगा तो मुझे नहीं पता क्या हुआ तो तो investigate करना पड़ेगा अफगानिस्तान की statement आएगी अफगानिस्तान के newspaper साही पता चलेगा first hand कि किसने help की किसने नहीं की मगर देखिए point यहीं कि सभी लोग help करेंगे तभी वहां तालिबान को लगेगा कि चलो friendly दुनिया है और जब कोई friendly नजर आता है तो बदले में आप कुछ करते हैं राइट तब सब लोग यहीं बोलेंगे कि education बढ़ाओ education बढ़ाओ नहीं पर अगर सोच उनकी इतनी वह कटर हो तो कुछ कोई फिर फर कोई फर वो नहीं हो बस वह यह फिर जब तक कोशिश करते रहिए होगा यह जैसे हमेशा होता है कि कुछ लोग जो उसी organization में अच्छे हैं वो फिर change लाएंगे कोई भी negative चीज काफी समय तक नहीं चल सकती कुछ लोग होंगे कटर जो बहुत ही कटर हैं और जैसे भगवान ने हरे को temporary बनाया है जब वो जाएंगे तो दूसरी generation चाद आएग Iran का example देखे Iran कितना modernize हो रहा था फिर कैसे उसका leader आया डामी लोगा उसका leader आया उसने सब change करके कैसा change कर दिया वो leader जाएगा दूसरे leader आएंगे बहुत कुछ हो सकता है हम कार में कल-कल की बात है जब यही discuss कर रहे थे मैं यही कह रही थी मैंने का भगवान जी ने यह बहुत अच्छा एक सिस्टम बनाया है कि जिस जो इस दुनिया में आएगा उसको जाना पड़ेगा और यह क्यों अच्छा सिस्टम है उससे जो बुरे लोग है जो होते हैं वो जादा देर तक रहनी पाएंगे वो बुरा ही तो खतम होगी हां अच्छे लोग भी जाते हैं पर वो बुरे लोग जाने के लिए और इंपर्टन है बुरे लोग भी एक दुन को जाना है और होफुली यह दूसरा आएगा बेटर होगा बिलकुल तो चलो फ्रेंस चलते मिलेंगे नेक्स वीडियो में बहुत ही जाल तिल देन टेक केर और बबाए तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्वाइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो में लगाउं आपको उसके बारे में जल्दी से बता चल जाए